लोकसबा चुनाओं के बीच हिंदू और मुसल्मानों के आबादी पर आई एक रिपोर्ट ने देश में हिंदू मुसल्मान के आग में तेल डालने का काम कर दिया इस रिपोर्ट के आने के बाद कहा जा रहा है कि देखो हिंदों के अबादी लगातार घट रही है और मुसल्मान इतनी तेजी से बढ़ते जा रहे हैं कि वो जल्दी हिंदों से भी ज्यादा हो जाएंगे इस वीडियो में आज हम इस दावे की पड़ताल करेंगे आज तत्यों और आकड़ों के साथ इस सबसे बड़े जूट की पॉल खोली जाएगी लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप ख़बर जान लीजिए कि आखिर ख़बर क्या है लोग सबच उनाओं के बीचों बीच प्रधानमंत्री को सला देने वाली Economic Advisory Council ने हिंदू और मुसल्मानों की जनसंक्या पर रेपोर्ट जारी की है रेपोर्ट के मताबिक भारत में साल 1950 से 2015 के बीच हिंदू के अबादी 7.8% कम हो गई वहीं इसी दोरान मुसलिमों के अबादी में 43.1.5% की बड़ोतरी दर्ज की गई इस रेपोर्ट के सामने आने के बाद से बीजेपी वाले इसे चुनावी मुदा बना रहे हैं और हिंदू बादी कह रहे हैं कि देखो हम तो पहले से ही कह रहे थे कि ये बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं हिंदोबादी नेता अक्सर हिंदों को ये डर दिखाते रहते हैं कि मुसल्मानों की आबादी टेजी से बढ़ रही है एक मुसल्मान चार-चार बीवी रख रहा है और चाले-चारिस बचे पैदा कर रहा है और एक दिन वो आएगा जब भारत में मुसल्मानों की अबादी हिंदों से भी ज्यादा हो जाएगी और देश पर मुसल्मानों का कबजा हो जाएगा ये डर अक्सर दिखाया जाता है लेकिन हकीकत में ये दावा ब्रामा को जूट है क्योंकि हर 10 साल में देश में इतने हिंदों बढ़ जाते हैं जितनी मुसल्मानों की कुल आबादी है तो चलिए आज हिसाब लगा लेते हैं कि क्या वो दिन आ सकता है जब मुसल्मान हिंदों के बराबर हो जाएंगे या हिंदों से ज्यादा हो जाएंगे ये बात तो सच है कि मुसल्मानों की जनसंख्या बढ़ने की दर हिंडू की जनसंख्या बढ़ने की दर से ज्यादा है 2001 से 2011 के बीच हिंडू की जनसंख्या 16.8% की दर से बढ़ी तो मुसल्मानों की जनसंख्या 24.6% की दर से बढ़ी थी अगर ये मान लिया जाए कि हिंदो और मुसल्मानों की जन संख्या आगे इसी रफ्तार से लगातार बढ़ती रहेगी तो जानते हैं कि मुसल्मानों की जन संख्या हिंदों की जन संख्या के बराबर का पहुंच सकती है और दोनों की जनसंख्या बराबर होने के लिए भारत की कुल जनसंख्या कितनी होगी 13,000 करोड जी हां 13,000 करोड बढ़ते बढ़ते जब भारत की अबादी 13,000 करोड हो जाएगी तब जाकर हिंदों और मुसल्मान बराबर होंगे और तब भारत में हिंदों और मुसल्मानों की अबादी 6,000 करोड होगी यानि 65,000 करोड हिंदों और 65,000 करोड मुसल्मान होंगे और वो भी तब होगा जब दोनों ही समुदाए अपने आज की रफतार से लगातार बढ़ते रहेंगी यानि इतने जादा बच्चे पैदा करते रहेंगे इसी रफतार से और ये सब इतनी जल्दी नहीं होने वाला है उसके लिए भी आपको 2281 की जनगणना का इंतजार करना होगा यानि आज से 270 साल बाद जाकर हिंदू और मुसल्मानों की आबादी एक बराबर हो पाएगी यानि इससे बड़ा भरम कोई हो ही नहीं सक वो इतनी तेजी से अबादी बढ़ाएंगे कि देखते ही देखते वो हिंदू से भी ज्यादा हो जाएंगे लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हुआ आपके सामने प्रमान है जबकि हाकीकत तो ये है कि मुसल्मानों में बच्चे पैदा करने की दर लगातार कम होती जा रही है साल 1981 से 1991 के बीच मुसल्मानों में जनसंख्या बढ़ने की दर 32.9 फीसदी थी जो साल 1991 से 2001 के बीच घटकर 39.3 फीसदी हो गई यारी 10 साल में करीब 3 फीसदी की कम ही आ गई अगले 10 साल के अगर बात करें तो 2001 से 2011 के बीच मुसल्मानों में जनसंख्या बढ़ने की दर घटकर 24.6 फीसदी रह गई यारी 2001 के मुकाबले 2011 तक आते आते 4.7 फीसदी कम हो गई यारी उनकी जनसंख्या दर कम हो रही है दिल्चस्पात ये है कि मुसल्मानों के मुकाबले हिंदों में जनसंख्या बढ़ने की दर कम तेजी से गिर रही है साल 1981 से 1991 के बीच हिंदों में जनसंख्या बढ़ने की दर 22.8 फीसदी थी जो साल 1991 से 2001 के बीच घटकर 20 फीसदी हो गई थी यानि 10 साल में सिर्फ 2 फीसदी की कमी आई अगले 10 साल की बात करें तो 2001 से 2011 के बीच हिंदूओं में जनसंख्या बढ़ने की दर घट कर 16.8 फीसदी रह गई यानि 1981 से 2011 के बीच मुसल्मानों की जनसंख्या दर 32.9 फीसदी से घट कर 24.6 फीसदी पर आ गई और हिंदू के जनसंख्या दर 22.5 फीसदी से घट कर 16.8 फीसदी पर आ गई लेकिन बात सिर्फ परतीशत की नहीं है आपको नंबर्स पर जाना होगा क्योंकि मुसल्मानों और हिंदू के अबादी में इतना अंतर है कि इस दर पर मुसल्मान 4 करोड बढ़ेंगे तो हिंदू इसी दर पर मुसल्मानों से 4 गुणा यानी 16 करोड बढ़ जाएंगे यानी 2021 में हिंदू 112 करोड और मुसलिम 21 करोड होंगे 2021 में हिंदू 131 करोड और मुसल्मान 26 करोड होंगे इसी दर पर बढ़ते बढ़ते 100 साल बाद यानी 211 यानी 211 में हिंदू 455 करोड हो जाएंगे और मुसल्मान होंगे 155 करोड इसी रफ़तार से अगर आगे बढ़ते रहे तो 200 साल बाद यानी 2211, 2211 में हिंदू 2150 करोड हो चुके होंगे और मुसल्मान होंगे 1400 करोड और इसी तरह बढ़ते बढ़ते 281 में हिंदू 6378 करोड होंगे और मुसल्मान 631 करोड हो जाएंगे यानी 270 साल बाद जाकर साल 281 में मुसल्मानों की आबादी हिंदू की आबादी को पार कर पाएगी वो भी तब जब दोनों इसी रफतार से बढ़ते रहे तो असल में ऐसा होना असंभव है जैसे जैसे देश में खुशाली बढ़ेगी लोगों में सिक्षा कस्तर बढ़ेगा लोग गरीबी से निकल कर संपन होंगे तो ज्यादा बच्चे पैदा नहीं करेंगे और सभी समुदायों में बच्चे पैदा करने की रफतार लगबग बराबर हो जाएगी दुनिया के विक्सित देशों में भी ऐसा ही हुआ वहां भी जैसे जैसे सिक्षा और संपन्ता बढ़ी वहां की सभी वर्गों में बच्चे पैदा करने की दरकम हो गई यानि इससे बड़ा जूट कोई ही नहीं सकता कि मुसल्मानों की अबादी हिंदों से ज्यादा हो जाएगी 270 साल लगेंगे ऐसा होने में और वो भी तब जब इस रफ्तार से दोनों समुदाइब बढ़ते रहे तो और उस समय भारत की अबादी 13,000 करोड हो जाएगी कौन उनको पालेगा कौन खिलाएगा इस समय आप देखिए दुनिया की अबादी 700 करोड है 13,000 करोड अगर सिर्फ भारत की अबादी होगी तो क्या हल हो जाएगा यह आप समझ सकते हैं अंदाजा लगा सकते हैं लेकिन ऐसा होगा क्यों लोगों में अब जागरुकता आ रही है लोग गर्ब निरोद उतपादों का इसमाल कर रहे हैं बच्चे पैदा कम कर रहे हैं पहले से जादा सिक्षत हैं छोटे परिवार बना रहे हैं लोगों से 2-3 बच्चे तो पल नहीं रहे वो बला 40 बच्चे कहां से पालेंगे इसलिए ये सिर्फ बकवास के सिवा कुछ नहीं है आपको ऐसे फाल्तू एजेंडे में नहीं फसना चाहिए ये चुनाओ ये जंडा है क्योंकि आप देखें 2020-21 में जनगनना नहीं हुई कोविड का बाना बना के जनगनना नहीं कराई गई लेकिन आप चुनाओ के बीच में प्रदान मंत्री की एकोनोमिक एडवाइसरी काउंसिल ने ये आखड़ा जारी कर दिया जिसकी कोई जरूरत नहीं थी ये दिखाने के लिए कि चुनाओ में हिंदू-मुसल्मान की आग को और भड़काया जा सकी इसलिए इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस जूट से परदा उठाने में हमारी मदद करें चुनाओं के बीच इस जूट को बे नकाब करना बहुत जरूरी है ताकि इस देश में खुशाली रहे आमनचैन बना रहे इसलिए इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें और दे न्यूजबीक को सबस्क्राइब भी जरूर करें वीडियो केंट में आपसे एक छोटी सी अपील साथियों गर आपको दे न्यूजबीक का काम पसंद है और आप चाहते हैं कि हम यूँ ही अमबिट करवादी पत्रकारिता करते रहें तो हमारी आर्थिक मदद जरूर करें आप अपनी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे इस QR कोड को स्कैन करें और न्यूजबीक फाउंडेशन के खाते में अपनी दान की राशी भेजें QR कोड के अलावा आप UPI की जरिये भी मदद कर सकते हैं आप हमारी UPI ID Newsbeek at the rate YesBank पर भी मदद भेज सकते हैं इसके अलावा आप हमारे अकाउंट में भी मदद भेज सकते हैं खाते का नाम है Newsbeek Foundation अकाउंट नंबर है 0235-887-0000-640 IFSC कोड है YesB 0000-235 बैंक का नाम YesBank है और ब्रांच है नहरू पैलेस दिली आप डोनेशन के एवेज में इंकम टेक्स में भी छूट पा सकते हैं डोनेशन के रसीद पाने के लिए ट्रांजेक्शन का स्क्रीन शोट हमें बेजें टाइप करें डोनेशन स्पेस अपका नाम और हमें 859579-4224 पर वाट्सेप करें